तो दोस्तों मैं आज आप लोगों को इस वीडियो में WhatsApp का कमाल का 5 टिप्स एंड ट्रिक्स आप लोगों को बताने वाला हूँ, जो कि बहुत सारा लोगों को दोस्तों इसके बारे में पता नहीं है, क्योंकि ये नया नया अपडेट आया है और मोस्टली जो है दोस्तों हर लोगों के पास ये अपडेट आ चुका है, लेकिन वो लोग इस्तेमाल करना नहीं जानते। लेकिन मैं आप लोगों को इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप एक एक टिप्स एंड ट्रिक्स बताने वाला हूँ दोस्तों कि वो नया अपडेट्स को दोस्तों कैसे आपके मोबाइल में यूज़ करोगे। जी हाँ दोस्तों, स्वागत है आप लोगों को फिर से और एक नया वीडियो में। दोस्तों चलिए मेरे मोबाइल के स्क्रीन में लेके जाके आप लोगों को दिखाते हैं कि वो कौन सा WhatsApp का कमाल का 5 टिप्स एंड ट्रिक्स है। तो दोस्तों WhatsApp ने अभी क्या किया है, ऑफिशियल WhatsApp पे ही बहुत ही खतरनाक और अमेजिंग अपडेट्स दे दिया है, ताकि लोग जो है अलग अलग सोर्स से WhatsApp को इंस्टॉल ना करें। जो मेन WhatsApp है उसमें ही दोस्तों ये सब फीचर जो है अलग अलग feature amazing tips and tricks आपको मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, वीडियो शुरू से लेकर आखिर तक एक एक टिप्स एंड ट्रिक फॉलो करके देखिए, आपको जो है बहुत कुछ सीखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों को एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, वीडियो के नीचे जो लाइक का ऑप्शन है प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो यहाँ पे क्लिक करके सब्सक्राइब करने के साथ साथ जो बेल आइकन है यहाँ पे दबा के ऑल ऑप्शन पे दबा देना, ताकि हमारा ऐसा कोई भी वीडियो आए सबसे पहले नोटिफिकेशन जो है आप लोगों तक पहुंचे। और कमेंट सेक्शन में नाइस वीडियो या वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पे थैंक्स दिख रहे हो, थैंक्स पे क्लिक करके सुपर थैंक्स बाय करके चैनल को सपोर्ट कर देना। तो दोस्तों चलिए अभी आप लोगों को दिखाते हैं वो कमाल का WhatsApp 5 tips and tricks आप लोगों को बताते हैं, जो आप लोग ये आ, वीडियो देखने के बाद दोस्तों आप लोगों को WhatsApp का बहुत सारे ऐसे चीज़ के बारे में समझ में आ जाएगा जो अभी आप लोगों को फिलहाल पता नहीं है। आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हो पहला जो टिप्स एंड ट्रिक्स मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, किसी के साथ अगर पर्सनल चार्ट करते हो दोस्तों तो आपको क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हो अलग अलग चार्ट जो है आपको देखने को मिल जाएगा। जो चार्ट दोस्तों आप पर्सनल या हाइड करके रखना चाहते हो, जिसके साथ आप पर्सनल बातें करते हो या फोटो वगैरह वीडियो वगैरह आते हैं, तो आप लोग नहीं चाहोगे कि वो तीसरे किसी दूसरे बंदे को दिखे। तो यहाँ पे आते के आने के बाद आपको जो है चार्ट लॉक का ऑप्शन दिख जाएगा। आपको यहाँ पे क्लिक कर लेने के बाद दोस्तों lock this chat with fingerprint, ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आपको कर देना है ऑन। फिर आपको जो है फिंगरप्रिंट वेरीफाई कर लीजिए। वेरीफाई करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो लॉक चार्ट के अंदर ये आ गया। और भी अगर चार्ट अगर आप ये करना चाहते हो, लॉक करना चाहते हो दोस्तों, आपको क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हो, जैसे कि मैं ये भी लॉक करके दिखाऊंगा आप लोगों को। ये करने के बाद चार्ट लॉक, इसको भी मैं चार्ट लॉक पे लाऊंगा दोस्तों, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे आने के बाद अभी आप लोगों को दिखाऊंगा, यहाँ पे देख सकते हो वो दोनों चार्ट जो है यहाँ पे गायब हो गया, लेकिन आपको ये कहाँ पे मिलेगा, इसके लिए दोस्तों यहाँ पे ऊपर जो है आपको ये लॉक चार्ट का ऑप्शन दिख जाएगा। यहाँ पे आपको सिंपली क्लिक कर लेना है, किसी को भी नहीं दिखेगा, आप ही दोस्तों इसको अनलॉक करके देख सकते हो, ठीक है। तो इसके बाद आप फिंगरप्रिंट से वेरीफाई कर लीजिए। वेरीफाई करने के बाद जितना भी लॉक चार्ट इसमें रहेगा सब कुछ दोस्तों बाहर आ जाएगा। तो दोस्तों अभी मैं बताने वाला हूँ आपको दूसरा टिप्स एंड ट्रिक्स WhatsApp के बारे में, ठीक है। इसके लिए आपको सेटिंग पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद दोस्तों सेटिंग पे जाइए आप, जाने के बाद चार्ट्स का ऑप्शन आपको दिख जाएगा, ठीक है। चार्ट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको नीचे आते ही यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा ट्रांसफर चार्ट्स, यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे सोच रहे होगा इससे क्या होगा, अगर आप नया मोबाइल में व्हाट्सएप लॉगिन कर रहे हो, नया मोबाइल खरीदने के बाद जब व्हाट्सएप डाउनलोड करोगे तो पुराना मोबाइल का जितना भी चार्ट हिस्ट्री है सब कुछ नया मोबाइल में चला जाएगा। बहुत सारे लोगों को क्या होता है दोस्तों, व्हाट्सएप का बैकअप नहीं लेते हैं या चार्ट को खो देते हैं, पुराना चार्ट नहीं मिल पाता है। इसके लिए ये ट्रिक फॉलो करोगे तो आपको सब कुछ वापस दोस्तों मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो, क्लिक करने के बाद स्टार्ट पे आपको क्लिक करना है। क्लिक कर लेने के साथ साथ ही यहाँ पे एक ऐसा क्यू आर कोड स्कैन करने के लिए ऑप्शन खुल के आएगा। यहाँ पे लिखा है download WhatsApp on your phone, register with the same phone number, use this phone to scan the Q R shown on your new phone. मतलब आपके नया फ़ोन में जो व्हाट्सएप इंस्टॉल करोगे ये सेम नंबर से लॉगिन करना है इस मोबाइल से जो व्हाट्सएप रजिस्टर, ठीक है। वो रजिस्टर करने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको सिंपली दिखा देता हूँ। तो दोस्तों इस तरीके से आपको जो है यहाँ पे तीन डॉट का ऑप्शन दिख जाएगा। फिर लिंक टू एग्जिस्टिंग अकाउंट पे क्लिक करना है। लिंक टू एग्जिस्टिंग अकाउंट पे क्लिक करने के साथ साथ ही दोस्तों इस व्हाट्सएप से ये स्कैन करोगे तो जितना भी ये चार्ट है दोस्तों सब कुछ इस मोबाइल में आपका आ जाएगा। तो इसी तरीके को फॉलो करके आप जो है दोस्तों पुराना व्हाट्सएप में, पुराना मोबाइल में जितना भी व्हाट्सएप चार्ट हिस्ट्री है इस नए फ़ोन में आप ला सकते हो। तो दोस्तों जो तीसरा ट्रिक्स है इसके लिए आपको क्या करना है, तीन डॉट पे क्लिक करने के बाद आपको जो है सेटिंग पे जाना होगा। सेटिंग पे जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे चार्ट का ऑप्शन दिख चार्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। फिर नीचे आते ही आपको जो है यहाँ पे चार्ट हिस्ट्री पे आपको क्लिक करना है। तो इससे क्या होगा दोस्तों, चार्ट हिस्ट्री पे जो है आप अगर किसी के पर्सनल चार्ट जो है आप उसको हिस्ट्री निकालना चाहते हो, मतलब देखना चाहते हो उस पर्सनल जो कॉन्टैक्ट लिस्ट है उसके साथ कितना कितना चार्ट हुआ है, क्या क्या हुआ है, पूरा डिटेल्स दोस्तों आपको मिल जाएगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद एक्सपोर्ट चार्ट का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, ठीक है। अभी क्या करना है दोस्तों, आपका जो व्हाट्सएप नंबर है उससे यहाँ पे सेंड कर देना है। ये मान लो मुझे जो है यहाँ पे इस नंबर पे मैं सेंड कर दूंगा। ये सेंड कर देने के साथ साथ ही देख सकते हो दो ऑप्शन आएगा यहाँ पे खोल के, विदाउट मीडिया और इंक्लूड मीडिया। अगर आपको जो है कि क्या क्या वीडियो सेंड हुआ है या क्या क्या फोटो सेंड हुआ है वो भी चाहिए तो आप जो है इंक्लूड मीडिया पे रखिए। अगर आपको सिर्फ जो कॉन्वर्सेशन हुआ है, चार्ट हुआ है, सिर्फ वो चाहिए तो आपको जो है विदाउट मीडिया पे रख के दोस्तों सेंड कर दीजिए, ठीक है। तो ये सेंड कर देना है दोस्तों। अगर आप चाहो तो आपके जीमेल पे भी सेंड कर सकते हो। तो मैं जो है दोस्तों जीमेल पे ही लेके जाके आपको सेंड करके दिखा देता हूँ यहाँ पे। अगर आप चाहो आपके व्हाट्सएप पे सेंड करना तो व्हाट्सएप पे भी यहाँ पे सेंड कर सकते हो। तो मैं सिंपली जो है आपको दिखाने के लिए व्हाट्सएप पे ही सेंड कर देता हूँ। तो ये देख सकते हो मेरा ये इस नंबर पे मैं सेंड कर देता हूँ। सेंड कर देने के साथ यहाँ पे देख सकते हो व्हाट्सएप चार्ट विद जियो, तो उसके साथ जितना भी चार्ट हुआ है सब कुछ दोस्तों यहाँ पे मिल जाएगा। तो ये आने के बाद आपको क्या करना है, इसको ऑन करना है। ये यहाँ पे देख सकते हो दो ऑप्शन खुल के आएगा, open with H T M L viewer, Chrome. तो आप जो है आपके मोबाइल में अगर पी डी एफ व्यूअर नहीं है, P D F viewer download कर लीजिए, क्योंकि वहाँ से आसान होता है ज़्यादा पी डी एफ व्यूअर से। तो एच टी एम एल व्यूअर पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो उस चार्ट के साथ क्या क्या, कितने दिन, कितने तारीख को, कितने बजे क्या क्या चार्ट हुआ है, सब कुछ दोस्तों यहाँ पे आ जाता है, आपको जो है कोई भी घबराने की बात नहीं। इस तरीके से अगर किसी के साथ पर्सनल चार्ट को आप हिस्ट्री निकालना चाहते हो तो इस तरीके को आप इस फॉलो करके आप निकाल सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों जो नंबर फोर व्हाट्सएप ट्रिक्स है वो भी बहुत की बहुत ही कमाल का है, क्योंकि अगर आप व्हाट्सएप पे ऑनलाइन रहोगे तो वो किसी को भी नहीं दिखेगा कि आप ऑनलाइन हो, किसी के साथ बातें कर रहे हो या क्या कर रहे हो, किसी को भी नहीं दिखेगा। लेकिन आप ट्वेंटी फोर आवर्स मतलब चौबीस घंटे भी आप ऑफ ऑनलाइन रहोगे तो किसी को भी नहीं दिखेगा आप ऑनलाइन हो कि नहीं। इसके लिए आपको क्या करना है, सेटिंग पे जाना होगा। जाने के बाद दोस्तों आपको मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखा देता हूँ। सेटिंग पे जाने के बाद सेटिंग पे आपको ये क्लिक करना है। फिर यहाँ पे आने के बाद ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। फिर प्राइवेसी पे आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। फिर यहाँ पे देख सकते हो लिखा हुआ है लास्ट सीन एंड ऑनलाइन, यहाँ पे आपको क्लिक करना है, ठीक है दोस्तों। लास्ट सीन एंड ऑनलाइन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो who can see my last seen, यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है नोबडी, मतलब नोबडी पे सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे लिखा हुआ है who can see when I am online, यहाँ पे लिखा हुआ है सेम एज लास्ट सीन, मतलब यहाँ पे लास्ट सीन के ऊपर डिपेंड करेगा ये सेटिंग। तो आपको जो है यहाँ पे अगर आप ये एवरीवन पे रखोगे, यहाँ पे भी आपका जो ऑनलाइन स्टेटस है वो एवरीवन को दिखेगा, इसलिए आपको यहाँ पे नोबडी करके रख देना है सेम एज लास्ट सीन। तो आपका ऑनलाइन स्टेटस भी नोबडी, मतलब कोई भी देख नहीं देख पाएगा व्हाट्सएप पे जो भी है, ठीक है। तो इस तरीके को फॉलो करके आप जो है दोस्तों आपका व्हाट्सएप स्टेटस को आप हाइड करके रख सकते हो, छुपा के रख सकते हो। Number five tips and tricks मैं आप लोगों को अभी बताने वाला हूँ। इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, बहुत सारा व्हाट्सएप पे अननेसेसरी ऐसा चार्ट होता है जो आप नहीं चाहते हो कि वो मोबाइल में रहे। वो दोस्तों व्हाट्सएप पे ऐसा चार्ट की वजह से आपका जो व्हाट्सएप का स्टोरेज है वो बहुत जल्दी से जल्दी भर जाता है और आपको जो है मोबाइल में मोबाइल हैंग हो जाता है, स्लो हो जाता है स्टोरेज फुल होने के कारण। तो इसके लिए आपको क्या करना है, बहुत सारा ऐसा चार्ट को ओपन कर लेना है। आपको ओपन कर लेने के बाद जो अननेसेसरी है, आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, वो ओपन करने के बाद मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे क्लिक कर लेने के बाद तीन डॉट पे यहाँ पे डिसअपेयरिंग मैसेजेस, यहाँ पे क्या करेगा आपको ये क्लिक कर लेना है। फिर दोस्तों ये देख सकते हो ये बाय डिफॉल्ट जो है ऑफ ही रहता है, आपको 24 आवर्स टाइमर सिलेक्ट कर देना है। और इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, वापस यहाँ से चले आना है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो you updated the message timer, new messages will disappear from the chat 24 hours after their sent except when kept to. तो दोस्तों इसका मतलब ये है, मैं आप लोगों को समझा देता हूँ। ये आपने ऑन कर दिया तो आप जो है इसके साथ जितना भी चार्ट करोगे, चाहे कुछ भी हो, फोटो हो या वीडियो हो, कितना भी मैसेज आप कर लो, ये 24 आवर्स के बाद आपका व्हाट्सएप से जो है आपके फ़ोन के गैलरी से या आपके फ़ोन का स्टोरेज से ऑटोमेटिकली दोस्तों ये गायब हो जाएगा। आपको ये खाली करने की ज़रूरत नहीं होगा, आपके फ़ोन को दो दिन तीन दिन के बाद ये खाली नहीं करना पड़ेगा, ये ऑटोमेटिकली जो है डिसअपेयर हो जाएगा जो भी मैसेजेस आप करोगे। तो इस हिसाब से दोस्तों जो जो चार्ट आपके यहाँ पे अनइम्पोर्टेंट है, इंपॉर्टेंट नहीं है, उसको आप इस तरीके से डिसअपेयरिंग मैसेजेस ऑन करके रखो, या अपने आप गायब हो जाएगा। WhatsApp tips and tricks आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। तो गाइस उम्मीद है आप लोगों के लिए ये वीडियो जो है हेल्पफुल रहा होगा। और अगर आपके मन में कुछ भी सवाल या डाउट हो तो मेरा इंस्टाग्राम का लिंक नीचे है, आप मुझे वहाँ पे डायरेक्टली मैसेज करके पूछ सकते हो, मैं आपको जो है हेल्प करने की कोशिश जरूर करूंगा। तो दोस्तों मिलते हैं आप लोगों के साथ ऐसा ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।